तर परदेश के रामपूर जिले की कोतवाली सुवार के ग्राम मजार खुशाल पूर से तीन सगी बहनों के गायब होने से इलाके में कुराम मच गय था और लोगों में कहा सुनी ओरे थे और पुलिस में शिकायत की गई थी आज कोतवाल सहीत सियो रहुल कुमार ने निरक्ष दिया था जिस बात से बच्चिया घर से नराज होकर चली गई थी महीं एसपी रामपूर डॉक्टर विपिन कुमार टाड़ा ने बताया के थाना सुवार में तीन दिन पहले सूचना आई थी के रातरी में तीन बहने घर से कहीं चली गई है जिस पर अभी वावकों ने मु से पुलिस ने आज बच्चियों को बाकुशल बरामत कर लिया चाइल्ड वैलिफेर सुसाइटी के सामने इनको प्रस्तुत भी किया गया उनके आदेश अनुसार उन्हें रामपूर लाया गया शुरवाती जाच में पाया गया कि पैरेंट्स ने उनको डाट दिया था बच हमारे बारा एक बज़े से अजिन लड़की तीनों बैट तीनों भेन वह यहां गाया बहन तीनों लड़की और फूरती प्रसान है पुलिस में भी इसला कर दिये प्रदान जी तीनों लड़की एक ही घर कि एक ही घर के जी तो मर्ट इंवर कितनी हो इन उमर है कि 5-6 साल कि प्रदान जी स्कूलों बढ़ती थी लड़की है तो आपको कैसा पता चला जब देखा बच्की ना है का तो आपने पुलिस से सिखात की थी हाँ सिखात की साब पूसवारी भी आये थे मैं भी कोई पता नहीं है कितने टेम से गाए बारा बज़े से अब भी लोग भाज हुए हैं जोड़े लिए कप्तान साथ ये तीन सगी बेहने लापता हो गए थी पुलिस में बरामत कर लिए किया था पूरा माम लगी ये इसमें ताना स्वार में तीन दिन पहले सूचन आई थी रात्री में कि तीन बेहने घर से चली गई हैं इस पर अभी पावकों ने जो बदमाद दर्च करवाया है उस पर पुलिस ने कारेवाई की ददकाल पुलिस टीम रवाना हो गई बच्चियों को तलाश में जो सुराग मिले उसके आधार पर पहले हमने दिल्ली में फिर अजमेर में हमने तलाश की और अजमेर में ये बच्चियों को हमने बरामत किया वहाँ पर बच्चियों को Child Welfare Committee के सामने प्रस्तुत किया गया और उनके आदेशन उसार फिर ने रामपूर लाया गया है अच्छा कि इन कार्डों से क्या प्रस्तित रही जो बच्चे घर से चले गई जो शुरुआती पूचताच में बच्चियों ने बताया है रामपूर से राहूल मौरे की रिपोर्ट